Hey guys welcome back to my channel I hope so you doing well और आप अपने घर में स्वस्थ और सुरक्षित होंगे और आप ऐसे ही स्वस्थ और सुरक्षित रहिए। हाथ धोते रहिए 20 सेकंड तक आपको अपने हमेशा हाथ धोने धोते रहना है सैनिटाइज़र का यूज़ करना है। तो गाइस जैसे मेरे चैनल पर बात होती है फ़ैशन ब्यूटी और नई नई क्रिएटिविटी की तो घर पे स्किन की बहुत सारे प्रोडक्ट हमारे खत्म होते जा रहे हैं। तो गाइस मैं लेकर आई हूँ एक अच्छा सा प्रोडक्ट जो हमेशा वुमेन और मैन दोनों के लिए काम आता है। तो मैं लेकर आई हूँ गुलाब जल बनाने का तरीका कि आप, अगर आपका गुलाब जल खत्म हो गया है, रोज़ वाटर खत्म हो गया तो आप घर पे गुलाब जल कैसे बना सकते हैं। जैसे मैंने अपने घर पे गुलाब जल बनाया है और मैं उसको स्टोर कर लेती हूँ, आराम से टेन डेज़ आराम से चल जाता है, क्योंकि वो घर में कोई प्लांट है गुलाब का तो वहाँ से आप कुछ फूल लेकर आप उसको बना सकते हैं। तो मैं क्या क्या चीज़ें यूज़ करती हूँ उसमें क्या क्या चीज़ें मिलाती हूँ, किस तरीके से बनाती हूँ तो वो मैं आपको दिखाऊँगी। बहुत छोटी सी वीडियो है, स्किप करके मत देखिएगा। अगर वीडियो अच्छी लगती है तो लाइक जरूर करना, कमेंट करके जरूर बताना। अगर पहली बार आप मेरी वीडियो देख रहे हैं और पहले से देखते हैं, अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। प्रेस बेल आइकॉन बटन होता है उसको भी दबा दीजिएगा ताकि नोटिफिकेशन मिल जाए मेरी नेक्स्ट वीडियो का। हुए ज़्यादा बड़ी वीडियो ना करते हुए हम चलते हैं अपनी वीडियो की तरफ और वीडियो करते हैं हम स्टार्ट।
मेरे घर में है गुलाब का एक पौधा जिसको मैं यूज़ करती हूँ हमेशा गुलाब जल बनाने के लिए, तो मैंने सोचा आपके साथ भी शेयर कर देती हूँ। इसमें बहुत छोटे गुलाब आते हैं बट कलर बहुत खूबसूरत है। तो इसमें से मैं कुछ ताज़े और कुछ मुरझाए हुए फ्लावर ले लेती हूँ और इस तरीके से स्टोर कर लेती हूँ। गाइज़ अब हमें दो बाउल लेनी है और हमें फ़िल्टर किया हुआ पानी लेना है लगभग एक गिलास, और एक गिलास फ़िल्टर किए हुए पानी में हमको गुलाब की साफ़ की हुई पंखुड़ियाँ डालनी है गाइस। इस तरीके से ज़्यादा से ज़्यादा जितनी भी पंखुड़ियाँ आपको मिल जाती है, मेरे पास तो फोर ही फ्लावर थे तो मैं उसी हिसाब से उसकी क्वांटिटी के हिसाब से मैंने वाटर लिया है। और आप इसको अच्छे से भिगो कर एक ठंडे स्थान पर रख दीजिए, यानी कीप इन कूल प्लेस। जहाँ भी ठंडक है, अभी तो ज़्यादा गर्मी नहीं है तो आप इसको एक या दो घंटे के लिए भिगो कर रख दीजिए। आप पैन में एक पानी लीजिए और आपको एक से डेढ़ ग्लास पानी लेना है। और जो भी ये पत्तियाँ मैंने रखी हुई हैं भिगोकर, हम सभी पंखुड़ियों को उसमें डाल देते हैं। आप खुद देखेंगे गाइस उनका कलर ऑलरेडी आने लगा है, क्योंकि कुछ टाइम के लिए मैंने ये भिगोकर रख दी थी। आप उनकी क्वांटिटी घटा बढ़ा सकते हैं। अगर आपकी फूल ज़्यादा हैं, फ्लावर ज़्यादा हैं, तो आप वाटर भी ज़्यादा ले सकते हैं। इनको तब तक चम्मच से चलाना तब तक इनमें उबाल ना आ जाएगा। इस हाई फ्लेम रखिए और जैसे ही उबाल आ जाता है तो उसके बाद में आप इसकी फ्लेम को लो कर दीजिएगा।
अब हमें इसको रखना है कम से कम 10 मिनट के लिए। गाइस 10 मिनट इसलिए बोल रही हूँ क्योंकि मुझे रखना है वन फोर्थ। जब तक आपका वन फोर्थ पानी ना रह जाए तब तक आपको इसमें अच्छे से उबाल लाना है। देखेंगे जब वन फोर्थ पानी रह जाता है तो उनका कलर कितना खूबसूरत आता है गाइस। मैं तो इसी तरीके से बनाती हूँ और मैं फ्लेम को बंद कर देती हूँ। इसको छलनी की हेल्प से आप छान कर रख लीजिएगा गाइस। आप खुद देखेंगे पूरे फ्लावर की जो पंखुड़ियाँ उन्होंने अपना कलर छोड़ दिया है। छलनी को हटा दीजिएगा और आप देखेंगे इसका कलर कितना प्यारा आता है, एकदम लाइट पिंक कलर आता है गाइस। और तब तक इसको रखना है जब तक ये ठंडा नहीं हो जाए और ठंडा होने तक हमें वेट करना है। अब हमें मिलाना है, क्या मिलाना है गाइस? मैं मिलाती हूँ यहाँ पर ग्लिसरीन। आपके घर में ग्लिसरीन होती ही है तो मैं यहाँ पर दो चम्मच ग्लिसरीन मिलाने वाली हूँ गाइस। अगर आपकी ऑयली स्किन है तो आप इसको स्किप कर सकते हैं, आप इसकी जगह कोई भी एसेंस ऑयल मिला सकते हैं, रोज़ एसेंस ऑयल मिला सकते हैं, बट मैं यहाँ पर ग्लिसरीन मिला रही हूँ। और प्रॉपर तरीके से इसको मिक्स करना है। आप इसमें विटामिन सी की टैबलेट भी मिक्स कर सकते हैं पीस का, बट मैं यहाँ पर विटामिन ई का एक कैप्सूल मिला रही हूँ। आप इसकी क्वांटिटी घटा या बढ़ा भी सकते हैं। चम्मच से हमें प्रॉपर तरीके से इसको चलाना है ताकि वो अच्छे से मिक्स हो जाए। अब मेरी रोज़ वाटर की ही बॉटल है जिसमें मैं भर के रख लूँगी गाइस। मेरा तो रोज़ वाटर ख़त्म हो चुका है तो मैं इसी में भर कर रख लूँगी। इसमें ग्लिसरीन थोड़ा नीचे रह जाती है, बट आप इसको प्रॉपर तरीके से भर लीजिएगा। शेक करना बिल्कुल मत भूलिएगा ताकि प्रॉपर तरीके से हमारी तीनों चीज़ें मिक्स हो जाएं। तो बन गया मेरा रोज़ वाटर। आप इसको स्टोर कर सकते हैं फ्रिज में और टेन डेज़ तक ये आराम से चलता है गाइस। आप इसे फेस पैक में भी लगा सकते हैं, प्रॉपर तरीके से किसी भी तरीके से यूज़ कर सकते हैं। गाइस मैं डे में भी इसको यूज़ करती हूँ, आप इसको डे में भी यूज़ कर सकते हैं, आपकी स्किन ग्लो करेगी और प्रॉपर ब्राइटनिंग, दाग धब्बे भी दूर करती है। अगर आप इसको नाइट क्रीम की तरह लगाते हैं तो आप मॉर्निंग में इसका रिजल्ट खुद देखेंगे कि कितनी अच्छी स्किन निकल कर आती है।
मॉर्निंग में आपकी स्किन बहुत सॉफ्ट दिखेगी गाइस, आप खुद महसूस करेंगे। तो अगर अच्छी लगी आपको मेरी वीडियो तो सब्सक्राइब कीजिएगा, लाइक और शेयर कीजिएगा, कमेंट करके मुझे बताइएगा आपको मेरी वीडियो कितनी अच्छी लगी।
मिलते हैं फिर एक यूज़फुल वीडियो के साथ, तब तक stay safe, stay home. Thanks for watching guys and tata, bye bye.